जबसार तालिव जाओ मांतो शक्ति जिताबाओ या बाद तो ये खुदिने बाँनता है मम्मी जादा सब के मम्मी ऐसी होती है मेरे बच्चों की बी सोब के मम्मी मजबूत होती है ठीक है? चलो एक बात बता हो ये तो हेलमेट हो गया लेकिन बेटें एक हेलमेट करीदने जाओगे तो क्या चीज द्यान रखोगे बताओ आईएसाई किसी ने बोला था बहुत अच्छा बोला वेटा तारी बजाओ इसके लिए अच्छा हेलमेट आईएसाई के लाओ एक बी आईएस का नाम सुणा किसी ने आईएसाई का नाम बदलके 1986 में बी आईएस कर दिया बी आईएस करने के पिछे काम क्या था? कि बी आईएस करने के बाद लंबर इंग लेने लगे जैसे ये प्रोडेक्ट बनाये बारत ने दे एक नमबर मेरे चस्छा दो नमबर तो हेलमेट का नमबर कितने पाया? का ध्यान रखना है ना 4151 का चीक है हेलमेट समझ भाया पीछे लिखा मिलेगा इन बिल्ट होगा बियाएस उसमें क्यू आर कोड होगा और एक हेलमेट ऐसा होना ची पूरा कोड होना ची गरदन वगरा ऐसा नहीं जो सारुखान शावन टहरा था ना पीवासा था नहीं उसमें गरदन कवर नहीं हो रही थी अगर गलती से उसमें गिर जाओगे तो जाब ड़ी कैंटी इधर को खिसको फिर आराम से बैस की तरह दुबाली करतर हो चीक है इन लाइट्स कितने तरेंगे होती है बताओ कोड़ बढ़ाता है तुम गलत-गलत वो दिखो उदर करने ना अरे वो तो बिल्कुल सेट बढ़ा रहे है अपनी आराम कर रहे है होती तो तीन तरेंगी है लेकिन मेडम ने अगली बात नहीं बताईए अगर तीन तरेंगी कोई मिमान ने गाता तो चोती बत्ती होती है अगर बत्ती जो आदमी नहीं मानता ना उसकी फोट्टू पर चलती है तो वो सलेबस कार नहीं है पर वो बहुत मायतमों नहीं से अच्छा फेर उसमें कई बार मोम बत्ती लिए होती है तो पांच बत्ती होगी ना पांच बत्ती होती है जैपूर में पांच बत्ती चोराया है ताली बजनती है अच्छे फीली वाली लाइट कितनी देर जलती बताओ कोई बात ना क्यों दिमाग लगा तो चार सेकंड जलती है यह चार सेकिंड क्यों जलती है यह इंडिकेट करती है चार सेकिंड चार सेकिंड इंडिकेट क्या करती है फिली बती कि इसमें घुसोगे तो मरोगे ही मरोगे और इसमें मरोगे तो फिर चार जो सेकेंड कम लो चार भाई उसको कंदे पे लेंगे सेकेंडों में और फिर एक विशेस परकार की दवनी करेंगे राम राम ठीक है एक चार का फिगर और का का माता है हेलमेट कितनी एज में लगता है चार साल चार साल का इतना सही बच्चा इतना सही हेलमेट गोड करो, हेलमेट में धरो, स्कूटी खोलो ऐसे मत कर देना लाला का दम गुट जाएगा और वो लाला है इसलिए उसका दम गुट भी जाएगा नहीं तो लाला राम होए तो दम गोट भी देगा यह है आजकल इख भीमारी होगी फॉन है ना मोबाइल का हर बंदा काई लगता है आथ उठाओ तो मोबाइल लगता है हर समय मोबाइल बच्चा उठते इसल से पहले माबाप के चनग नी डूड़ता है वो डूड़ता है मोबाइल मिल जाए तो बहुत अची बात है नहीं मिले तो उसके हालत यह होगी देखो ना नहीं मिला जड़ा उसका जान निकाल रहा है यह इससे इतनी ज्यादा एक्सिजेंट हो रहे हैं यम्राज को विचारे को इसमें स्यामिल होना पड़ा मोबाइल मोबाइल से करेंगे बाद तो यम्राज से हो जाएगी तो और यम्राज से इतनी जादा मुलाकात और ये 5,500,000 इंडिया में मर रहे हर सालोग पता है यम्राज जी पिचारा सीन सांग लगाता है इतनी देर में कपड़े पहड़ता है बन्यान भी नी पहरी इससे पहले कोला जाती महाराज जल दियाओ नी पिछेसी परेस्ट जारी होती है, लो काँ पड़ा यार, पिछली सीट पर भी लागू हो गई, ये क्यों होई है, वो एक साइरेस मिस्तरी था, तो बड़ा आद में मर जाता, तो नियम बदल जाते, तो तुम बड़े तुम्हारे से भी में नहीं बदले कर्काम कर इमरण में भी कोई फायदा दे, तो सीट बेल्ट जरूरी है, इसमें समसे पटी जरूरी क्यों है, कितनी भी बहंगी गाड़ी ले ले ना, सीट बेल्ट नहीं हुई तो वो नहीं खुलेगा, क्या, एःबैग, एःबैग नहीं तो तुम्हार पास मेरे जीज तौंद भी नहीं है मारा देशा तो फिर भी नूपड़ देगा लेकिन तौंद भी नहीं करेगा अगर गाटी नूपल्टा मारी नहीं तो तौंद वाड़ा समसे जादे पिचखता है हाथ आगे तो हाथ तूटेगा गर्दन आगी तो अगर नहीं तो उसमें सेट हो जाएगा कितने भी पर्टी मारो बच जाएगा ठीक है तो हेल्मेट जरूरी है न सीट बेल्ट ये देखो दारूपी के बोच चलाती लो जिसने एक को पकड़ लिया आमने मैं गया क्यों पी जिसने पी सराब नहूरा जिंदगानी में हजारो बह गए बोटल के इस बंद पानी तो मत करो इतनी मस्ती जिंदगी नहीं है सस्ती है ना लेकिन एक बाद बताओ तूफा में रहो कस्ती में रहो महिंगी में रहो सस्ती में रहो पर जब भी रहो मस्ती में रहो और हो आउँ वालो जिसकी मस्ती जिंदा है उसकी हस्ती जिंदा है और ना तो समझ लेना वह जबर्दस्ती जिंदा है जबर्दस्त्री महाराज की आपका जो इस्तरिवाडा जुटगला था वो वाकी शत्रिय था आप बच्चों में इस्तरियों के बाते करते शर्मादी यह आप तो जैन साफ वैसे बहुत आज इनका काम सिर्फ पेसा है पत्तरकारिता और 600 जगे आपकी न्यूज लगाएंगे तो पोट्टू जो यह खीच रहा है न त्यान से खीचवा ना पौन से पोट्टू अगवार में चैनल पर आ जाए जबर्दार तालिब जाओ सर के लिए और इनके बगल में हमारे ताराजी बेठे है यह पहले जिम जाते थे फिर बाद में जिमने जाने लगे पहले इनके भी मसल थे फिर दीर दीर कटल्स हो गए अना फिर दोड़े गोड़े हो गए कमरा अब कमरा है कि दमें संदर मुश्कुराते हैं और मिठा बोलते हैं पता क्यों बोलते हैं पता मूच्छों की वज़े से कुछ भी बोलते हैं आवाज चरचर के बाहर आती है जवरदार तालिब जाओ और ये वन चुक बांगडू बोटान से हमारे बीचे हैं ठीके इनके नाम ये जब तक नहीं बोले तो लोग इनको चाहिए जी समझते हैं फिर ये बोलते हैं अरे कहा जाये हैं पता चलका जूझणूगा है बज़रदार तालिब भाई की लिए बज़ाओ और आज हमारे बीच एक खास गेस्ट प्याए हैं हमारे ससूर नी हमारे साथ हैं जोरदर तालिया इनकी समझदारी की वज़े से एक बेवकु फादमी का ब्याँ हो गया है जोरदर सालिय हो जागा जागा जो पेटे जब आपके पास माईक ओ सकती हो तो पूरी परियोग कर लिया रहो बाद में तो घर जाके ओ सकता है जूत ही खाने फड़े क्योंकि ये कहेंगे घर जाके फिर मेरे मिसेज पर का च्छा मेरे पापा ये लिए तो अपड़े को खुश रहना चीया वराल में तो आप हस्ते हस्ते अपने समझा हेलमेट कैसा होना चीये थिए तो कैसा अचू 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 इतरी बिदे पढ़ाया उसके पीछे कुछ तो लिखा था वह नमबर वदाओ हो नमबर वदाओ एक साथ बोलो का मां के लाओ कि एलमेट का नंबर कितना होने जाए कि लाइट कितने तरह के होती है हौह और पोलीञे लोट जाए तो मैं पुलीञे में गलत आतमी हो जाए जाए आतमी हो तो जोर्दार तालियार, जैसी कुलिश के लिए लावे